Hello friends, welcome to game. So दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक बेहतरीन वीडियो के साथ। सो, दोस्तों अगर आपकी ब्रांच है मैकेनिकल या फिर आप पीआई ब्रांच के स्टूडेंट हैं तो जितने भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होते हैं उनके डिफेक्ट्स के ऊपर क्वेश्चन हर एग्जाम पूछता है, चाहे वो GATE का एग्जाम हो, चाहे वो ESE का एग्जाम हो, चाहे आपका AE का एग्जाम हो, चाहे कोई भी JE का एग्जाम हो। सो, दोस्तों defects are very important. Basically तीन मेजर प्रोसेस हमारे पास होते हैं, casting, फॉर्मिंग एंड वेल्डिंग। इन तीनों का जो डिफेक्ट होता है वो हर एग्जाम पूछता है। प्लीज मार्क my words, मैं क्या बोल रहा हूं, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है अगर आप मैकेनिकल और पीआई ब्रांच के बच्चे हैं और कोई इंजीनियरिंग का एग्जाम आप देने जा रहे हो तो डिफेक्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। हर एग्जाम डिफेक्ट्स के बारे में पूछता है, क्योंकि हम जो भी प्रोडक्ट बना रहे हैं उसके डिफेक्ट्स के बारे में हमें नॉलेज नहीं है तो फिर हमें क्या नॉलेज है, कोई नॉलेज नहीं है। तो डिफेक्ट्स का नॉलेज होना बहुत ज्यादा आवश्यक है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो आज के टॉपिक का नाम है Casting Defects. तो casting एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है और इसके क्या-क्या डिफेक्ट्स हो सकते हैं उसके बारे में हम आज बात करने जा रहे हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों, इतने बेहतरीन तरीके से आपको सारे डिफेक्ट्स पढ़ाने वाला हूं और केवल डिफेक्ट्स के नाम रटाने के लिए नहीं आया यहाँ पे मैं, वो आपको पता होंगे वो डिफेक्ट क्यों आता है और उसकी क्या रेमेडी है, कैसे उसको हम रिमूव कर सकते हैं, इस बात की जानकारी आज आपको वीडियो मिलने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जितने भी आपके एग्जाम है, चाहे आप ESE के एस्पिरेंट हैं, चाहे GATE के एस्पिरेंट, चाहे AE के, चाहे JE के, ये वीडियो आपकी बहुत हद तक हेल्प करने वाला है। तो आइए करते हैं सेशन की शुरुआत। तो दोस्तों Casting Defects, हेडिंग डाल लो फटाफट से, प्रॉपर नोट्स बनाने बेटा, है ना, आधा पौन घंटे का लेक्चर रहेगा, मजा आ जाएगा लेकिन एंड में। ठीक है, चलिए डाल लो हेडिंग फटाफट से, Casting Defects. ठीक है, टॉपिक का नेम है Casting Defects. जो हमारा casting मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है उसके डिफेक्ट्स के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं, Casting Defects. और एक और बात बता दूं बेटा वीडियो स्टार्ट करने से पहले, सारे डिफेक्ट्स को ना मैं सारे डिफेक्ट्स को एक ही डायग्राम समझा दूंगा आपको, मैं मजा आ जाएगा आपको। ठीक है, चलिए, सो कौन कौन से तरह के डिफेक्ट्स इसमें बन सकते हैं। The very first is the gaseous defect बेटा। ठीक है, हम बात करेंगे सबसे पहले गैसियस डिफेक्ट्स के बारे में। गैसियस डिफेक्ट्स, हम बात करेंगे गैसियस डिफेक्ट्स के बारे में। Then we will talk about moulding material and method defect. Moulding material, moulding material and method defect, and method defects. ठीक है, मोल्डिंग मटेरियल और मेथड की वजह से क्या डिफेक्ट्स आ सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे। Gating design defects, gating design defects, gating design defects, pouring metal defect, पोरिंग मेटल, जिस मेटल को आप पोर करने वाले हो उसकी वजह से क्या डिफेक्ट्स आने वाले हैं उनकी बात करेंगे बेटा। इसके अलावा metallurgical defects, metallurgical defects, metallurgical defects की बात करेंगे और इसके अलावा बेटा जो भी अदर मिसलेनियस डिफेक्ट्स हैं उनकी बात करेंगे, ठीक है, अदर डिफेक्ट्स। आपको समझ में आ गया होगा मेरे इस पढ़ाने के तरीके से कि मैं यहाँ पे केवल नाम लिखाने के लिए नहीं आया हूँ कि ये ये डिफेक्ट होते हैं, मैं पूरी डिटेल में जाने वाला हूँ ताकि हर एस्पिरेंट, चाहे वो GATE का है, चाहे ESE का है, चाहे वो AE JE का है, सब एग्जाम को फोड़ पाए, ठीक है। छापी बेटा फटाफट से, प्रॉपर नोट्स बेटा आपको बनाने हैं, ठीक है, प्रॉपर नोट्स आपको बनाने हैं तभी मजा आएगा। तो चलिए वन बाई वन बात करते हैं बेटा। तो हेडिंग डालेंगे अब सबसे पहले गैसियस डिफेक्ट्स। तो हम बात करेंगे तो गैसियस डिफेक्ट्स कौन कौन से आ सकते हैं। तो सेंटर हेडिंग डाल लो बेटा गैसियस डिफेक्ट्स या सिंपली गैस डिफेक्ट, गैस की वजह से आने वाले डिफेक्ट्स, ठीक है। तो ये क्या है, सबसे पहले बेटा याद करो casting करते कैसे हैं। casting की हम बात करें, casting के जनरल प्रोसीजर को अगर हम देखें तो हमारे पास बेटा क्या होता है, हमारे पास इस तरह से कोप एंड ड्रैग बॉक्स होते हैं, ठीक है, कोप एंड ड्रैग बॉक्स होते हैं, इसको हम फ्लास्क बोलते हैं, ठीक है। ये, ये हमारी इंटर ये कैविटी है, ये हमारी मेन कैविटी है, ठीक है, this is our main cavity जहां पे हमारा एक्चुअल में प्रोडक्ट जो बनने वाला है वो। इस वाले पार्ट को क्या बोलते हैं बेटा, कोप बॉक्स। नीचे वाले पार्ट को क्या बोलते हैं, ड्रैग बॉक्स। इतना तो पता होगा आप लोगों को, ठीक है। तो इमेजिन करेंगे कि हमें एक क्यूबॉइडल, क्यूबॉइड शेप की casting बनानी है, ठीक है, एक casting बनानी, तो इसी में मैं सारे डिफेक्ट्स को आपको समझा दूंगा बेटा। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अंदर ये क्या है, ये मिट्टी होती है। कोप बॉक्स में कौन है, मिट्टी है, जिसको मोल्डिंग सैंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मोल्डिंग सैंड बोलते हैं, ठीक है, मोल्डिंग सैंड। तो here the moulding sand, okay, नीचे भी मोल्डिंग सैंड है, ये मोल्डिंग सैंड है, राइट, ये सब मोल्डिंग सैंड है। अब बीच में कौन है, कैविटी, जहां पे हम लिक्विड मेटल को पोर करते हैं, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे मेटल को पोर करने के बाद हमारा जो मेटल, जो हमारा प्रोडक्ट आना चाहिए सॉलिड, सॉलिडिफाई होने के बाद, वो कैसा आना चाहिए। लेट्स इमेजिन मैंने ये गरम गरम लिक्विड मेटल पोर कर दिया, ये लिक्विड मेटल पोर कर दिया। अब फील करेंगे बेटा, आपको फील कराऊंगा बेटा मैं। देखो आप Gaurav Babu की क्लास में आए हो तो कोई मजाक नहीं है बेटा, है ना, फीलिंग नहीं आया तो बेकार है, है ना। मेरे हजारों वीडियो पड़े हुए हैं बेटा, देख लो YouTube पे जाके, आपको फील हो जाएगा कि किस तरह की क्वालिटी मैं देता हूँ, राइट। तो अब ये क्या है बेटा, हमने मेटल पोर कर दिया। अब मेरा जो प्रोडक्ट आना चाहिए सूखने के बाद, सॉलिडिफाई होने के बाद, ये लिक्विड मेटल मैंने पोर कर दिया कैविटी के अंदर। अब जो मेरा प्रोडक्ट आना चाहिए वो कैसा आना चाहिए, इधर देखो फटाफट से, मेरा प्रोडक्ट जो मुझे मिलना चाहिए वो इस तरह से मिलना चाहिए, परफेक्ट प्रोडक्ट ऐसा मिलना चाहिए, लाइक दिस, है ना। सॉलिडिफिकेशन का मुझे ऐसा प्रोडक्ट दिखना चाहिए भाई, सुनो ध्यान से जरा, ये मेरा प्रोडक्ट होना चाहिए, This should be my product. लेकिन, लेकिन मैं पढ़ाने आया हूं आपको डिफेक्ट्स, तो मैं बात करूंगा कि अगर डिफेक्ट आएगा गैस की वजह से तो क्या होगा, ठीक है, गैस की वजह से डिफेक्ट आएगा तो क्या होगा। तो आइए दोस्तों, ये हमारा प्रोडक्ट निकल के आना चाहिए था, बट ये ऐसा नहीं आएगा। कैसा आएगा देखते हैं वन बाय वन। तो जैसा कि मैंने बोला, मैं एक ही प्रोडक्ट में एक ही पिक्चर में आपको सारे डिफेक्ट समझाता जाऊंगा। तो देखो, लेट्स इमेजिन हमारा प्रोडक्ट निकल के आया कुछ ऐसा। ध्यान देंगे बेटा, थोड़ा बड़ा करके बनाऊंगा डायग्राम को, एक ही डायग्राम में सारे डिफेक्ट समझा दूंगा बेटा। तो उसी casting को मैंने ऐसा करके बना दिया। कायदे से ये ऐसी होनी चाहिए थी, ऐसी पूरी रेक्टेंगुलर शेप की होनी चाहिए थी, मतलब क्यूबॉइड थ्री डी में देखे तो क्यूबॉइड है ये, ठीक है। बट मैं कह रहा हूं डिफेक्टिव casting बनी है, कुछ इस तरह की casting बनी है। ध्यान से देखना बेटा जरा, मजा आने वाला है, मजा आने वाला है भाइयों बहनों। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अरे क्या आपको GATE का, ESE का, AE का, JE का एग्जाम फोड़ना है? तो बेटा जाके मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, GAME Live। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से GAME Live application download करो और जुड़ो मेरे साथ। तो देखो बेटा, गैसियस डिफेक्ट्स हुआ क्या, जब गरम गरम मेटल को पोर किया गया, ध्यान से सुनेंगे, तो उसके अंदर बहुत ज्यादा हीट थी। उस हीटिंग की वजह से बेटा जो मॉइस्चर कंटेंट था इस आ, आ, मिट्टी के अंदर, वो वेपर बना, और वेपर मतलब गैस बना। इसके अलावा कुछ प्रोडक्ट्स, कुछ वैसी अदर गैसेस भी बनती है, ठीक है। तो वो गैसेस क्या होती हैं, इस कैविटी के अंदर से, मतलब इस लिक्विड मेटल के अंदर फ्लो करती हैं। फ्लो मतलब बबल्स बनते हैं उनके, बबल्स, ये बबल्स बनते हैं और ये बबल्स ऊपर की तरफ आते हैं, ट्रेवल करते हुए आते हैं। अब हो सकता है बबल ट्रैप कर जाए, अंदर ही अंदर रह जाए, अंदर ही अंदर रह गया मान लो, तो बेटा क्या होगा, ये हमारी casting के अंदर ऐसा दिखाई देगा, ऐसा करके। ये जो गैस के बबल्स हैं, ये वेपर के जो बबल्स हैं, ये हमारी casting में अंदर इस तरह से दिखाई देंगे। इनको बोलते हैं ब्लो होल्स। क्या बोलते हैं? Blow holes. डिफेक्ट का नाम क्या हो गया? डिफेक्ट का नाम हो गया ब्लो होल्स। क्या नाम हो गया बेटा? Blow holes. मजा आया, ये हो गया ब्लो होल्स, ठीक है। कई बार, कई बार, कई बार ये बबल्स ऊपर ट्रेवल करके आते हैं, यहां तक आए, समझना जरा, यहां तक आए। अब यहां मिट्टी में आए, मिट्टी का, मिट्टी के अंदर बेटा, मिट्टी के अंदर पोरोसिटी होती है, तो मिट्टी के अंदर आने के बाद ये मतलब ऊपर जैसी मिट्टी से टकराते हैं बाहर निकल जाते हैं, तो बहुत सारे बबल्स तो बाहर निकल जाएंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, permeability of the sand. Permeability क्या है? गैसेस को बाहर निकालने की एबिलिटी। तो देखो वो गैस जो बनी थी वो लिक्विड मेटल के थ्रू ट्रेवल करती हुई आई, यहाँ पे पहुंची, यहाँ पे मिट्टी से मुलाकात हुई, मिट्टी के अंदर वॉइड्स है, मिट्टी के अंदर खाली जगह है, उन खाली जगह से वो बाहर निकल गए एटमॉस्फेयर में, खत्म। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो बबल्स वहीं रह जाते हैं, अंदर जाई, मतलब मिट्टी से बाहर ही नहीं निकल पाए। क्यों नहीं निकल पाए? क्योंकि मिट्टी के अंदर परमिएबिलिटी कम थी। परमिएबिलिटी क्या होती है? गैसेस को बाहर निकालने की एबिलिटी। तो वो बेचारा ऊपर तक तो आया लेकिन मिट्टी ने उसको बाहर नहीं जाने दिया। क्यों? क्योंकि मिट्टी के अंदर आपने वॉइड नहीं बना रखे, आपकी मिट्टी की परमिएबिलिटी कम है, तो वो, वो जो बबल है, वो जो गैसियस बबल है, वो वहीं रह जाएगा और ऐसा दिखाई देगा, ये ऐसा दिखाई देगा। समझ में आ रही बात? इस डिफेक्ट को बोलते हैं स्कार। क्या बोलते हैं? ये वाला जो डिफेक्ट है इसको बोलते हैं स्कार। क्या बोलते हैं? स्कार। समझ में आया? तो ऐसा हमारी, हमारी casting के अपर सरफेस पे, हमारी casting है bottom surface, upper surface, upper surface पे आके वो बबल वहीं रुक जाएगा, जो जनरली रेक्टेंगुलर शेप का हो सकता है या थोड़ा बहुत शेप ऊपर नीचे हो सकता है। तो अपर सरफेस पे आके वो रुक जाएगा, उसको क्या बोलते हैं? स्कार। क्या बोलते हैं बेटा? स्कार। समझ में आ रहा है? फील हो रहा है? फील हो रहा है? फील हो रहा है? क्लियर हो गया ना? कई बार कैविटी, जो हमारी कैविटी है यानी हमारी जो casting बनने वाली है यहाँ पे, उसके, उसके, अ, अपर सरफेस के लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड में इस जगह पे भी एयर एंट्रैप कर जाएगी, मतलब जो, जो आपका वेपर है यानी कि जो गैस है वो एंट्रैप कर जाएगी। और एंट्रैप करने के बाद इस तरह से कुछ एंट्रैप करेगी वो कि कुछ लिक्विड मेटल यहाँ पे इस तरह से रह जाएगा। अब सूखने के बाद वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा, इस तरह से, मतलब यहाँ पे मेटल की एक लेयर बच दिखेगी आपको इस तरह से कुछ, ठीक है। तो ध्यान से देखो, अगर मैं इतने पार्ट को हटा दूँ तो क्या ये स्कार और ये एक साथ दिखाई देगा? बिल्कुल देगा, है ना, देगा। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि एक मेटल की पतली सी लेयर बच गई यहाँ पे, ऊपर दिखाई दे रही है हमें। तो ये क्या है? ये एक स्कार जैसा ही है। अगर मैं इसको ऐसे देखूँ तो स्कार है, ये स्कार बोलो या स्कार बोलो, जो भी बोलना आपको। लेकिन मैं कह रहा हूँ उसके ऊपर एक मेटल की लेयर इस तरह से आ गई, क्योंकि लिक्विड मेटल है ना चारों तरफ, मिट्टी से होते हुए ऐसे आ गई ऊपर की तरफ मान लेते हैं, और सॉलिडिफाई हो गई। तो this is what, this is a scar covered by a thin layer of metal. क्या है ये? ये एक स्कार है, ये एक स्कार ही है, लेकिन covered by a thin layer, समझो। तो this is the scar, scar covered by, covered by thin layer, thin layer of metal, thin layer of metal, ठीक है। अब इस डिफेक्ट को स्कार तो नहीं बोलेंगे क्योंकि स्कार तो ये, तो इस डिफेक्ट को नया नाम दिया गया, that is what we call blister. क्या बोलते हैं बेटा इसको? ब्लिस्टर। तो ब्लिस्टर क्या होता है? ब्लिस्टर एक स्कार है जो, जो कवर्ड है एक पतली सी थिन लेयर से, इसको बोलते हैं बेटा ब्लिस्टर। क्या बोलते हैं? ब्लिस्टर। Okay, blister. Now कई बार बेटा हम जब casting कर रहे होते हैं तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, हाइड्रोजन गैस निकलती है, और वो हाइड्रोजन गैस अगर एंटर कर गई हमारे मटेरियल में कहीं भी, तो हाइड्रोजन गैस क्या करती है, छोटे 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 पिन होल बना देती है। पिन होल बहुत सारे, बहुत सारे, एक दो नहीं बहुत सारे पिन होल बना देती है। तो वो हमारी casting में कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं।
ये छोटे छोटे पिन होल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं उनको? पिन होल्स। ये आते हैं हाइड्रोजन के एंट्रैपमेंट की वजह से, यानी हाइड्रोजन जब रुक जाती है तो एक्चुअली हाइड्रोजन बेटा क्या करती है, हाइड्रोजन एम्ब्रिटलमेंट करती है हमारी बॉडी का, जो हमारा मटेरियल होता है उसका एम्ब्रिटलमेंट करती है, ब्रिटलमेंट को बढ़ाती है। तो वो छोटे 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 पोरोसिटी क्रिएट कर देती है अंदर, जिनको हम पिन होल पोरोसिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पिन होल। पिन, पिन मतलब बहुत पतला सा होल। देखो ये भी होल है बट ये ब्लो होल है, बड़ा है काफी, ये ये पिन होल है, छोटे छोटे पोरोसिटी कर देगी, छोटे छोटे पोरोसिटी कर देगी। तो इस डिफेक्ट को बोला जाता है बेटा क्या? पिन होल पोरोसिटी। क्या बोलते हैं? Pin hole porosity. मजा आया? मजा आया? अरे मजा आया कि नहीं आया? छापो फटाफट, अरे मजा आना चाहिए बेटा, ठीक है। तो देखो एक ही डायग्राम में सारे मैंने डिफेक्ट आपको समझा दिए। गैसियस डिफेक्ट, तो ये डायग्राम किसके लिए बेटा? This figure is representing gaseous defect, ठीक है। तो इस फिगर में हमें क्या दिखाई दे रहा है बेटा? इस फिगर में हमें दिखाई दे रहा है गैसियस डिफेक्ट्स, गैसियस डिफेक्ट्स। छापो फटाफट, छापो फटाफट, छापो फटाफट। मजा आया? अरे मजा आया कि नहीं आया? चलिए अब बात करते हैं कि ये डिफेक्ट्स अगर आ रहे हैं तो इनको हम कैसे कम कर सकते हैं या कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इनकी क्या रेमेडीज होनी चाहिए, ठीक है। रेमेडीज का मीनिंग समझते हैं आप लोग? रेमेडीज मतलब, रेमेडीज मतलब कैसे इनको प्रिवेंट कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो रेमेडीज की बात कर लेते हैं, या प्रिवेंशन बोल लो आप, कि कैसे हम इसको प्रिवेंट करें। Prevention of gas defects, gas defect को हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो देखो बेटा, सबसे पहली चीज आपको समझना होगा कि गैस डिफेक्ट्स आ क्यों रहा है, रटेंगे नहीं। गैस डिफेक्ट इसलिए आ रहा है क्योंकि गैसेस बनी। गैसेस क्यों बनी? गैसेस दो तरीके से बनी, एक तो वेपर है, वाटर वेपर, क्योंकि हमारी जो ये होती है मिट्टी, ये जो मोल्डिंग सैंड जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे, ये मोल्डिंग सैंड जो होती है बेटा, इस मोल्डिंग सैंड के अंदर, इस मोल्डिंग सैंड के अंदर वाटर कंटेंट होता है जिसको मॉइस्चर बोलते हैं हम लोग। तो जब गरम गरम लिक्विड मेटल उससे टकराता है तो वो वेपर में कन्वर्ट होता है, यानी गैस में कन्वर्ट होगा। तो एक तो वो वेपर है। इसके अलावा बेटा इसके अंदर हम ऑर्गेनिक कंपाउंड भी मिलाते हैं, जैसे चारकोल मिलाते हैं, चार चीजें मिलाते हैं, ठीक है, वो अलग चीज है, वो आप मेरा वीडियो देख लेना, मेरा कोर्स ज्वाइन कर लेना, लक्ष्य बैच ज्वाइन कर लेना एक साल वाला, समझ में आ जाएगा सारा। तो वहां पे कुछ हमारे चारकोल भी मिला रहे हैं हम लोग, है ना, कुछ लोग हम वो मिलाते हैं, मोलासेस बोलते हैं, गन्ने के छिलके मिलाते हैं परमिबिलिटी वगैरह बढ़ाने के लिए, तो वो भी बर्नआउट होते हैं। जब वो बर्नआउट होते हैं गरम गरम लिक्विड मेटल की वजह से, तो वो गैसेस भी क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने बताया हाइड्रोजन गैस निकलती है, तो गैसेस भी क्रिएट हो रही है बेटा। तो गैसेस है, वाटर वेपर है, तो वो क्या करती है अल्टीमेटली, और मेटल कैसा लिक्विड फॉर्म में, तो वो उस लिक्विड मेटल के अंदर ट्रेवल करती है गैसेस।
बबल के फॉर्म में। अब वो ट्रेवल करके ऑब्वियस सी बात है, आप कभी भी देखना, आप पानी का ग्लास ले लो, उसमें बबल जब बनता है तो ऊपर की तरफ आता है वो ट्रेवल करके, सेम है यार। तो बबल ऊपर कर, ट्रेवल करके आ रहा है, अब वो ट्रेवल करके आ रहा है तो वो इस मिट्टी से टकरा रहा है। अब मिट्टी की जिम्मेदारी है कि उस बबल को बाहर फेंके। वो कब फेंक पाएगी? जब उसके अंदर परमिएबिलिटी होगी। परमिएबिलिटी क्या होता है? गैसेस को बाहर फेंकने की एबिलिटी, गैसेस को बाहर जाने देने की एबिलिटी। मतलब कुल मिला के मिट्टी के अंदर वॉइड्स होते हैं, वॉइड से गैस बाहर निकल जाती है, उसको परमिएबिलिटी बोलते हैं। तो अब अगर मेरा ये गैस यहाँ पे एंट्रैप कर रहा है, ठीक है, तो मिट्टी की एक, एक तो मिट्टी की जिम्मेदारी हो गई, मिट्टी की वजह से हो रहा है भाई, जैसे ब्लिस्टर वगैरह मिट्टी की वजह से बन रहा है। दूसरा कि बबल बना, अब बबल मान लो बना यहाँ पे था, बबल मान लो इस जगह पे, अब वो ट्रेवल करते हुए यहाँ इतने में लिक्विड मेटल सॉलिडिफाई हो गया, मतलब वो बेचारा ट्रेवल करके ऊपर आ रहा था, बबल, बबल ट्रेवल करके ऊपर आ रहा था, इतने में लिक्विड मेटल सॉलिडिफाई हो गया, जम गया। समझो, फील करना पड़ेगा, फील करना पड़ेगा, जम गया वो, जम गया, मतलब अब ऊपर नहीं आ पाएगा, अंदर रह गया। तो दो मेजर चीज यहाँ पे रोल प्ले कर रही हैं, एक तो मिट्टी की परमिएबिलिटी और दूसरा इस लिक्विड मेटल का जल्दी जम जाना, जल्दी सॉलिडिफाई हो जाना। तो इन दोनों पे कंट्रोल कर लो, ये गैसीय डिफेक्ट आराम से अपने आप चले जाएँगे, है कि नहीं? तो देखिए क्या क्या रेमेडीज बन सकती है, रटेगा नहीं कोई भी बेटा, Gaurav Babu क्लास में आए बेटा, आप रटेंगे नहीं, फील करेंगे, ठीक है। तो एक तो इस मेटल का टेम्परेचर की वजह से दिक्कत हो रही है, जल्दी सॉलिडिफाई हो रहा है, तो वो एंट्रैप कर जा रही है हमारी गैस वहां पे। अगर ये बहुत देर तक लिक्विड फेज में रहता तो गैसेस बाहर निकल जाती है ना। तो इन चीजों पर फोकस कर लो बस। तो देखो बेटा, सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, सबसे पहली रेमेडी तो यही है कि इंक्रीज द परमिएबिलिटी। क्या करो आप, अपनी, अ, सैंड की परमिएबिलिटी इंक्रीज करो, increase permeability, permeability, permeability of, increase permeability of sand. जो हमारी सैंड है उसकी परमिएबिलिटी इंक्रीज करो। ये कैसे कर सकते हैं बेटा? By providing vent hole. Vent hole provide कर दो। वेंट होल कैसे प्रोवाइड करते हैं? वेंट होल बता दो बेटा क्या होता है। बाय प्रोवाइडिंग वेंट होल्स मतलब जब हम रैमिंग कर रहे होते हैं, जब, अ, जो हमारा पैटर्न होता है, पैटर्न इसके अंदर रहता है, तो हम रैमिंग करते हैं, कुटाई करते हैं मिट्टी की। तो उसी टाइम पे बेटा एक पतला सा वायर होता है, उस वायर को इस मिट्टी के अंदर घुसेड़ते जाते हैं ऐसे कर करके। उससे क्या होता है, उससे मिट्टी के अंदर पतले पतले छेद बन जाते हैं, एक पतले पतले सिलिंड्रिकल ऊपर तक छेद बन जाएँगे। तो उससे क्या होगा, मिट्टी की परमिएबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। परमिएबिलिटी का मीनिंग होता है गैसेस को बाहर निकाल के फेंकना, तो परमिएबिलिटी इंक्रीज कर लो। दूसरा क्या कर सकते हैं, दूसरा क्या कर सकते हैं, दूसरा परमिएबिलिटी कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, by choosing, by choosing high permeability sand, permeability sand, permeability, परमिएबिलिटी सैंड। आप सोच रहे होंगे चूजिंग हाई परमिएबिलिटी सैंड का मीनिंग क्या है बेटा? अरे परमिएबिलिटी बहुत सारी चीजों पे डिपेंड करती है। अगर आप मेरा, मेरा डेप्थ कोर्स ज्वाइन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैंने पढ़ा रखा बच्चों को क्या होता है। जैसे सिलिका पार्टिकल जो होते हैं उसके अंदर उनके साइज पर डिपेंड करती है। छोटा साइज होगा परमिएबिलिटी कम है, बड़ा साइज है परमिएबिलिटी ज्यादा होगी, है कि नहीं? तो उस तरह से हमें अपना जो मोल्डिंग सैंड के पार्टिकल का साइज है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा आ, हम कुछ एडिटिव, एडिटिव्स मिलाते हैं उसके अंदर, जैसे मोलासेस वगैरह मिलाते हैं to increase the permeability and all, ठीक। तो वो एडिटिव्स हमें ऐड करने पड़ेंगे। कुल मिला के हमें परमिएबिलिटी को इंक्रीज करना है। तो एक तो ये हो गया बेटा, ठीक, वेंट होल मिला दिया, परमिएबिलिटी कर दी। इसके अलावा क्या करो, अब मैं देख रहा हूं कि हमारे गैसियस डिफेक्ट आई क्यों, हमारी मिट्टी के अंदर मॉइस्चर है जिसको हम ग्रीन, ग्रीन सैंड बोलते हैं। तो क्या करो, पहले ग्रीन सैंड को कन्वर्ट कर दो ड्राई सैंड में, ठीक है। ग्रीन सैंड को कन्वर्ट करो ड्राई सैंड में। तो convert, convert, convert green sand. Green sand का मीनिंग क्या होता है बेटा? ग्रीन सैंड का फिजिकल मीनिंग कुछ और होता है जो मैंने अपने कोर्स में बता रखा है, आप ज्वाइन करेंगे आपको समझ में आएगा। फिलहाल ग्रीन सैंड का मतलब आप समझ लो इसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट है। क्या है? मॉइस्चर कंटेंट। तो convert green sand into, into, into dry sand, dry sand, dry sand में इसको कन्वर्ट कर दो। उससे क्या फायदा होगा बेटा? देखो ग्रीन सैंड का मतलब होता है इसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट होता है। क्या मतलब है इसका? मॉइस्चर कंटेंट इज देयर, यानी पानी का कंटेंट उसके अंदर है, मॉइस्चर कंटेंट इज देयर, ठीक है। तो there is a moisture content. Dry का मतलब क्या है? सारा मॉइस्चर बेटा गायब कर देते हैं हम लोग, ठीक है, नो मॉइस्चर, मॉइस्चर को हम लोग रिमूव कर देते हैं। तो कैसे करते हैं बेटा ये, हम अपने मोल्ड को, जो मिट्टी का मोल्ड है यानी कि जो हमारा कोप एंड ड्रैग बॉक्स है, उसको उठा के ओवन में रख देते हैं कुछ समय के लिए। ओवन में रखने से क्या होता है, उसके वो गर्म होती है, तो गर्म होने से उसकी सारी वेपर बाहर निकल जाती है, मतलब जो, जो मॉइस्चर बाहर निकल जाता है। तो उससे कई हद तक हम संभावना कम कर देते हैं गैसियस डिफेक्ट की। आ रही बेटा बात समझ में? नाउ इसके अलावा, इसके अलावा एक और मैंने क्या बताया था आपको कि ये हमारा जो लिक्विड मेटल है ये जल्दी सूख जा रहा है, जल्दी सॉलिडिफाई हो जा रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है कि उसका टेम्परेचर कम था, तो उस टेम्परेचर को इंक्रीज कर लो, यानी कि जो पोरिंग टेम्परेचर, जिस टेम्परेचर पर आप उस लिक्विड मेटल को पोर करते हो उसको थोड़ा सा इंक्रीज कर लो, जिससे इसको ठंडा होने के लिए समय मिलेगा, और ठंडा होने के लिए समय मिलेगा तो हमारी जब तक गैस बाहर निकल जाएगी। समझ में आ गया? तो नेक्स्ट रेमेडी क्या बन सकती है बेटा? Next and the important remedy is क्या कि increase the pouring temperature, increase the pouring temperature. Pouring temperature को क्या कर लो, इंक्रीज कर लो। आगे बेटा बात समझ में, छाप लो फटाफट। तो ये थे बेटा हमारे कौन से डिफेक्ट, कौन से डिफेक्ट, गैसियस डिफेक्ट्स।
चलिए अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टाइप ऑफ डिफेक्ट, कौन से वाले बेटा, गैसियस हो गए। अब बात करेंगे moulding material and method defects. Moulding material and method defects, heading डालो फटाफट से, moulding material and method defects, moulding material and method defect, method defects, very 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 important, moulding material and method defects. ये क्या भला है साहब, देखो मेरे बच्चों बहुत आसान है, सामने देखेंगे सब लोग, it is very easy to understand. देखो अगेन बेटा मैं फटाफट से कोप एंड ड्रैग बॉक्स बनाऊंगा और वन बाय वन आपको ऐसा समझाऊंगा कि भाइयों बहनों आप बोलोगे मजा आ गया। क्या बोलोगे? मजा आ गया। इधर आओ बेटा, इधर आओ बेटा, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, अरे इधर आओ बेटा, अभी आपको मजे दिलाता हूं बेटा मैं। अभी आप बोलोगे अरे गुरुदेव कहां थे आप, क्या बोलोगे, कहां थे आप, ठीक है। ये बेटा कोप बॉक्स है, this is the cope and this is drag. बेटा ये कैविटी जो बनी गई, बनाई गई है, ऑब्वियस सी बात है, ये कैविटी कैसे बनती है, इसके अंदर पैटर्न रखा गया होगा, उसको फिर उसको कूटा गया होगा, मतलब मिट्टी डाल के कूटा गया होगा, उसको रैमिंग प्रोसेस बोलते हैं। तो प्रोसेस, अब हम जो डिफेक्ट देखने जा रहे हैं वो क्या, moulding material method defect. Method का मतलब क्या हो गया, सुनो, मोल्डिंग मटेरियल कौन है इसमें, सैंड, सैंड, और मेथड मतलब जनरली जो मेथड हम यूज कर रहे हैं जिसके वजह से ये कोप एंड बॉक्स बनाया गया। तो मेथड में क्या होता है, पैटर्न को, पैटर्न को अंदर रखा जाता है, अंदर रखा जाता है, पैटर्न को रख, अंदर रखा जाता है, और अंदर रखने के बाद उसमें मिट्टी डाल के कुटाई करते हैं, जिसको रैमिंग प्रोसेस बोलते हैं। रैमिंग की जनरली हम यहाँ पे बात करेंगे, रैमिंग, ठीक है, जो रैमिंग प्रोसेस है उसकी बात करेंगे। ओके, तो सुनो ध्यान से, अभी आपको मजा आ जाएगा। तो दोस्तों हमें पता है कि हमारा प्रोडक्ट कैसा आना चाहिए, हमारा प्रोडक्ट ऐसा आना चाहिए, ऐसा ऐसा, लेकिन इसके अंदर डिफेक्ट आ रहे हैं। कौन कौन से डिफेक्ट है, वन बाय वन सारे डिफेक्ट समझा दूंगा, देखो मजा आ जाएगा आपको भी। अभी आप बोलोगे अरे गुरुदेव कहां थे आप, इधर आओ, अभी आपको मजा आ जाएगा बेटा। थोड़ा और बड़ा कर लेता हूं उसको, एक सेकेंड। सारे डिफेक्ट अभी एक बार मैं समझा दूंगा और आप बोलोगे गुरुदेव मजा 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 मजा, क्या बोलोगे, मजा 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 मजा।
मजा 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 मजा। देखो बेटा आ जाओ, ये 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 ये, सारे डिफेक्ट बेटा इसमें छुपे हुए हैं, सारे एक ही बार में सारे समझा दूंगा। और एक डिफेक्ट और ले लो, यहाँ पे एक काम करते हैं, जस्ट अ मोमेंट, चलो उसको अलग से समझा दूंगा मैं जरा। तो ये हमारे सारे डिफेक्ट्स हैं बेटा। अभी आप बोलोगे गुरुदेव मजा आ गया, तो हमें casting मिलनी चाहिए थी बिल्कुल रेक्टेंगुलर शेप की, मतलब साइड व्यू फ्रंट व्यू देखें तो, लेकिन हमें इस तरह के डिफेक्ट दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसा क्यों हुआ, वन बाई वन जानेंगे बेटा, बस जुड़े रहे मेरे साथ अंत तक। मेरा प्रॉमिस है ऐसे डिफेक्ट आपने पहले ना कभी सुने होंगे, ना देखे होंगे, ना जाने होंगे, ना समझे होंगे, क्योंकि आप Gaurav Babu की क्लास में आए बेटा, ठीक है। Gaurav Babu को नहीं जानते हो तो बेटा मुझे फॉलो करो and you will get to know. मैं सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी एजुकेशन में बात करता हूँ बेटा, हवाबाजी नहीं करता हूँ। और एक और चीज बता दूं, जो लोग जल्दबाजी में जिनको डिफेक्ट बहुत जल्दी सीखने हैं, नाम याद करने, तो बेटा मेरी क्लास से चले जाओ। मेरी क्लास में तो वो बच्चे आओ जिनको डेप्थ में ज्ञान लेना बेटा, है ना, डेप्थ वाले काम करते हैं हम। चलो इधर देखो फटाफट, इधर देखो फटाफट बेटा, अभी आप बोलोगे इधर मजा आ गया। देखो मेरे बच्चों, ये सारे डिफेक्ट मैं समझाता हूँ कैसे आ रहे हैं, पहले समझेंगे वन बाई वन। तो सबसे पहला डिफेक्ट ये वाला बेटा, ये पूंछ की तरह दिखाई दे रहा है, पूंछ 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 पूंछ, चूहे की पूंछ की तरह दिखाई दे रहा है, चूहे की पूंछ, रेड टेल। डिफेक्ट का नाम क्या है? Rat tail, rat tail, rat tail, ठीक है। चूहे की पूंछ की तरह दिखाई दे रहा है, इसको रेड टेल बोलते हैं। Sometime it is called the fish tail भी बोलते हैं कई कुछ लोग इसको। तो रेड टेल चूहे की तरह जो डिफेक्ट दिखाई दे रहा है ये रेड टेल है, ठीक है। ये क्यों आया अब वो भी समझता है एंड टू एंड। हुआ क्या था कि रैमिंग अच्छे से नहीं करी गई थी, रैमिंग अच्छे से नहीं होगी बेटा तो मिट्टी ढीली रहेगी अंदर से, ढीली मतलब अच्छे से वो कंप्रेस नहीं हो पाएगी, कंप्रेस नहीं हो पाएगी तो वो एक तो दो क्या करेगी, पैटर्न के शेप को अटेंड नहीं कर पाएगी। भाई मिट्टी, मिट्टी को रैमिंग क्यों करी जाती है? ताकि वो पैटर्न के शेप को अच्छे से अटेंड कर ले और मिट्टी अच्छे दब जाए, कंप्रेस हो जाए, ठीक है। अब आप मिट्टी पे आपने अच्छे से रैमिंग नहीं करी, मिट्टी मान लो लूज रह गई कहीं पे। अब मान लो ये ड्रैग बॉक्स है बेटा, ड्रैग, ड्रैग बॉक्स में मिट्टी हमारी लूज रह गई, लूज, तो मिट्टी लूज रह गई। यहाँ पे कौन आया बेटा? यहाँ पे आता लिक्विड मेटल, ध्यान देंगे लिक्विड मेटल आया, ये लिक्विड मेटल आया, सब लोग फील करना जरा, ये लिक्विड मेटल आया और ये सब चारों तरफ कौन है? मिट्टी है। तो वो लिक्विड मेटल यहाँ पे मिट्टी ढीली थी, थोड़ी ढीली रह गई, ढीली रह गई। अब लिक्विड मेटल के अंदर क्या है बेटा? फोर्स होता है। आपने नाम सुना होगा जब स्टैटिक वाटर होता है तो उसको हम हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस बोलते हैं, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर लगाता है, वो लगाता है। मेटल के केस में उसी चीज को मेटेलोस्टैटिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेटेलोस्टैटिक प्रेशर। क्या बोलते हैं? मेटेलो, मेटेलोस्टैटिक प्रेशर।
क्योंकि ये मेटल का प्रेशर है, हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, ठीक है। तो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर उसी टर्म में समझो मेटलोस्टैटिक प्रेशर, तो ये प्रेशर क्रिएट करेगा बेटा, क्या क्रिएट करेगा? मेटलोस्टैटिक प्रेशर क्रिएट करेगा, सरफेस पे करेगा। उस प्रेशर की वजह से, उस प्रेशर की वजह से जहां पे भी ढीला होगा मिट्टी, उस मिट्टी में वो लिक्विड घुस जाएगा। जैसे मान लो यहाँ पे मिट्टी ढीली रह गई तो ये लिक्विड यहाँ घुस गया ऐसे करके, तो जहां भी ये घुस जाएगा लंबा सा हो जाएगा, तो वो डिफेक्ट बन जाएगा। इसको बोलते हैं रेड टेल। कितना सिंपल है समझना। तो मिट्टी ढीली रहने की वजह से घुस गया, इसीलिए क्या बोला मेथड डिफेक्ट, मेथड डिफेक्ट है, मिट्टी ढीली अंदर से, करेक्ट है, समझ में आया। और देखो बेटा एक और चीज समझो फटाफट से, ये, ये और इसको देख लेते हैं जरा एक बार, ये दोनों डिफेक्ट क्या है। इस डिफेक्ट को बोलते हैं बेटा डर्ट, क्या बोलते हैं? डर्ट। और इस डिफेक्ट को बोलते हैं ड्रॉप, ड्रॉप। ये क्या चीज है भाई, ये डर्ट एंड ड्रॉप क्या है बेटा? देखो बहुत सिंपल है। यहां पे क्या था, यहां पे पैटर्न था, कभी पैटर्न की वजह से तो कैविटी बनती है, पैटर्न को निकाला जाता है फिर, तो पैटर्न को निकाल लिया गया। अब मिट्टी थी, मिट्टी मान लो लूज रह गई, मिट्टी के अंदर स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है, मिट्टी के पार्टिकल के अंदर बाइंडिंग एलिमेंट अच्छे नहीं डाले आपने, तो मिट्टी लूज है, तो मिट्टी टपक रही है मान लो। तो होगा क्या बेटा, जब पैटर्न आप पैटर्न पैटर्न आपने रिमूव कर लिया था तो मिट्टी के पार्टिकल नीचे आके गिर पड़े थे मान लो, ये मिट्टी के पार्टिकल नीचे आके गिर पड़े यहाँ से, है ना। अब आपने पोरिंग मेटल को डाल दिया तो वो मिट्टी का पार्टिकल यहाँ पे दिखाई देगा नहीं देगा, यहाँ पे एक्चुअली मिट्टी का पार्टिकल है बेटा, ये, ये मिट्टी का पार्टिकल है इस जगह पे, इस वजह से यहाँ पे डिफेक्ट आया हुआ है। ये बात समझ में आ रही है? तो ऐसा नहीं एक ही जगह पे आएगा, वो तमाम जगह पे आ सकता है, लेकिन आएगा बॉटम सरफेस पे। तो बॉटम सरफेस पे जो डिफेक्ट आ रहा है उसको डर्ट बोलते हैं, ये बॉटम सरफेस है। अब यहाँ पे लिक्विड मेटल आ गया, अभी सॉलिडिफाई हो गया, और आप और हम जानते हैं कि ये श्रिंक भी करता है, कैविटी के अंदर श्रिंक भी करता है। जब ये श्रिंक करेगा तो मान लो मिट्टी के अंदर अगेन स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है, मिट्टी के अंदर बाइंडिंग एलिमेंट आपने अच्छी नहीं डाली, तो मिट्टी फिर से ऊपर से टपकेगी, तो ऊपर जब टपकेगी तो ऐसी दिखाई देगी। बात समझ में आ रही है? तो बॉटम सरफेस पे मिट्टी के टपकने से जो डिफेक्ट आ रहा है उसको डर्ट बोलते हैं, अपर सरफेस पे जो डिफेक्ट आता है उसको ड्रॉप बोलते हैं। क्यों आया? ये मोल्डिंग मटेरियल डिफेक्ट है कि आपकी मिट्टी के अंदर बाइंडिंग एलिमेंट अच्छे नहीं है, मिट्टी टपक रही है, गिर रही है। आगे बेटा बात समझो, छापो फटाफट, छापो फटाफट। अरे मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्लियर है? चलो अब इधर आओ बेटा। ये जो डिफेक्ट है बेटा, आप मुझे एक बात बताओ, आपके मुंह में कोई मुक्का मार दे कस के, ऐसे कोई कस के मुक्का मार दो यहाँ पे, तो आपका ये मुंह सूज जाएगा। आपके सर, आपका सर कहीं पर टकरा जाए मान लो दीवार वीवार पे, तो आपका ये सर सूज जाएगा, सूज जाएगा। सूजना, सूजने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सूजने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्वेल, स्वेलिंग, स्वेलिंग हो जाना। भैया स्वेल रहा है मेरा, मेरा मुंह स्वेल हो गया भाई, बोलते हैं कि नहीं बोलते? तो क्या ये सूजा हुआ दिखाई नहीं दे रहा आपको? casting बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए थी, बिल्कुल वर्टिकल होनी चाहिए, बट वो सूज गई है। उसको सूजने को क्या बोलते हैं, मतलब ऐसा मुंह सूज जाता है ना, समझ रहे हो ना, जब मक्खी मधुमक्खी काटे तो सूज जाता है, तो स्वेलिंग हो रही है बेटा कुल मिला के। तो ये जो डिफेक्ट है बेटा, ये सूजा हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए इसका नाम है स्वेल। रटो मत, नाम क्या है इसका? स्वेल। तो this defect is called swell, इसको स्वेलिंग बोलते हैं बेटा।
अब ये क्यों आया बेटा? अगेन ध्यान से सुनो, आपकी मिट्टी की स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है। स्ट्रेंथ क्या होता है? Strength is the ability to, ability to retain original shape और साइज ऑफ द कैविटी, ठीक है। और वी कैन से कि मेटलोस्टैटिक फोर्सेस आएंगे बेटा, ये जो लिक्विड मेटल है ये फोर्स लगाएगा, हर सरफेस पे फोर्स लगाएगा, इधर भी लगाएगा और इधर भी लगाएगा, लगाएगा कि नहीं लगाएगा, इधर भी फोर्स लगाएगा। तो ये जो मेटल, मेटलोस्टैटिक प्रेशर है, जो प्रेशर फोर्स यहाँ पे बनेगा, अब मान लो मिट्टी की स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है, स्ट्रेंथ क्या होता है? स्ट्रेंथ होता है उस मेटलोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट में खड़े रहना। मतलब आपकी जो कैविटी की शेप है, मान लो मैंने रेक्टेंगुलर शेप दी तो रेक्टेंगुलर मेंटेन रहे, कोई भी शेप मैंने दे रखा है उस शेप को बरकरार रखने की एबिलिटी is called the strength. मतलब जो मेटेलिक स्टैटिक फोर्स आने वाले हैं, जो फोर्सेस आने वाले हैं लिक्विड मेटल के वेट की वजह से, लिक्विड मेटल की ग्रेविटी की, अ, डेंसिटी की वजह से, उन फोर्सेस को पकड़ के खड़े रहना, मतलब उन फोर्सेस के अगेंस्ट बहन बहना नहीं है, अगर हम बह गए तो गड़बड़ है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है, फोर्सेस को मिट्टी नहीं झेल पा रही है, प्लस आपने रेमिंग भी अच्छे से नहीं करी है, मान लो लूज छोड़ दी मिट्टी आपने, यहाँ पे लूजिंग, लूजी मिट्टी, यहाँ पे लूज है मिट्टी, तो वो मेटेलिक स्टैटिक, मेटेलोस्टैटिक फोर्स क्या करेगा, धक्का मारेगा और वहां से शेप को बिगाड़ देगा। किसकी शेप को? कैविटी की शेप को, और ऐसा कुछ दिखाई देगा, इसको बोलते हैं स्वेल। क्या बोलते हैं इसको? स्वेल। आ रही बेटा बात समझ में? आ रही बेटा बात समझ में? इसको बोलते हैं स्वेल, ठीक है। अब इधर आ जाओ बेटा, तो ये हमने बॉटम वाले सरफेस की बात कर ली, अब इधर आ जाओ बेटा, ये वाला जो डिफेक्ट आप देख रहे हो, दिस वन, इसको बोलते हैं स्कैब। क्या बोलते हैं? स्कैब। ये स्कैब क्या होता है? मिट्टी, अब देखो ये आता है, हमेशा ध्यान रखेंगे ड्रैग वाले पार्ट में, ऊपर वाले, सॉरी कोप वाले पार्ट में, ये कोप है आपका, दिस इज अ कोप, ये कोप वाला पार्ट है। अब यहाँ पे मिट्टी में रैमिंग आपने अच्छे से नहीं करी, समझना, रैमिंग अच्छे से नहीं करी, रैमिंग है तो वहां पे, यहाँ पे मिट्टी लूज रहेगी, मान लो मिट्टी लूज ही लूज ही है, तो क्या लगता है आपको कि प्रेशर फोर्स केवल इधर ही लगेंगे, ऐसे लगेंगे, इधर ही, इधर ही इधर लगेंगे? भैया यहाँ पे पूरा अरेंजमेंट होता है ऐसे करके, जिसको हम क्या बोलते हैं, पोरिंग बेसिन बोलते हैं, और फिर स्प्रू वगैरह होता है, ऐसे करके लिक्विड मेटल अंदर आता है। तो वो जो हेड होता है उस हेड के अंदर प्रेशर ऊपर भी लगता है बेटा, फ्लूइड मैकेनिक्स लगती है पूरी पूरी यहाँ पे, तो ये काफी ऊंचाई पे होता है तो प्रेशर इधर भी लगता है, तो प्रेशर इधर लगेगा तो लिक्विड मेटल ऊपर भी जाना चाहता है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? ऐसा नहीं कि प्रेशर केवल नीचे की तरफ लग रहा है, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है ये, मेटलोस्टैटिक प्रेशर है ये। तो from the law of Pascal her direction में सेम प्रेशर लगेगा एक तरह से देखा जाए तो, है ना। तो प्रेशर ऊपर की तरफ भी लग रहा है, यानी मेटल ऊपर भी जाना चाहता है। अब मिट्टी अगर लूज है ऊपर की तरफ तो वो मेटल क्या करेगा, वो मेटल ऐसे करके मिट्टी के अंदर घुस जाएगा और अपर सरफेस पर कुछ इस तरह से उभरा हुआ दिखाई देगा। मतलब ये मिट्टी के अंदर पेनिट्रेट किया है, बात को समझो, मिट्टी के अंदर घुस गया है, तो दिस इज व्हाट स्कैब। तो ये काफी बड़ा अमाउंट होता है, एक लेयर सी बन जाती है मिट्टी ऊपर, उसको स्कैब बोलते हैं, ठीक है। छापो फटाफट, क्यों आ रहा है? Due to improper ramming, improper ramming की वजह से। करेक्ट है, करेक्ट है।
ये ये चीज दिमाग में रखना कि स्प्रू और वो पोरिंग बेसिन से आता है लिक्विड हमेशा, ऐसा नहीं कि हमने डायरेक्टली भर दिया यहाँ पे, तो वो दिमाग में रखोगे तभी चीजें समझ में आएँगी, ठीक है। अच्छा, अब एक और डिफेक्ट है, ये तो क्या कि एक लार्ज अमाउंट ऑफ मेटल जाके ऐसे घुस गया तो स्कैब बना दिया। कई बार छोटे छोटे होल्स बच जाते हैं मिट्टी के अंदर, छोटे छोटे होल्स रह जाते हैं, तो उस मिट्टी के अंदर छोटे छोटे होल्स रह जाते हैं, तो मेटल वहाँ भी पेनिट्रेट कर जाता है, ऐसे घुस जाता है छोटे छोटे होल्स में, ऐसे करके घुस जाता है, तो पतली पतली रेशेदार चीज, रेशे जैसा कुछ दिखाई देता है, मतलब पतली पतली पत्तियाँ जैसा दिखाई देता है, उसको बोलते हैं पेनिट्रेशन। क्या बोलते हैं? पेनिट्रेशन। तो ये वाला जो डिफेक्ट है, this is what we call penetration. Penetration ये भी क्यों आया? क्योंकि मिट्टी लूज छोड़ दिया आपने तो लिक्विड मेटल उसके अंदर घुस जा रहा है। तो ये डिफेक्ट्स कहलाते हैं बेटा क्या? These are the moulding material and method defects. उम्मीद कर रहा हूं मजा आ रहा होगा बेटा, ठीक है। तो this defect is called penetration. छापो फटाफट। अरे मजा आया कि नहीं आया कमेंट करते जाना बेटा, देखो यार, है ना, मेहनत से वीडियो बना रहा हूं बेटा आप लोगों के लिए। और ये सोचो ये फ्री वीडियो आपको दे रहा हूं तो कैसा है, सोचो क्वालिटी कैसी रखता हूँ पेड, पेड वाले बच्चों के लिए, है ना। इसीलिए बेटा इधर उधर भटकना बंद करो, ठीक है। आईएएस ऑफिसर प्रोड्यूस किए मैंने, आईएएस, ईएससी ऑफिसर और तमाम पीएसयू पता नहीं कौन कौन। इसीलिए बेटा आंख बंद करके gaurav babu के पास आओ, ठीक है। कंटेंट की जिम्मेदारी है, कंटेंट क्वालिटी वाला मिलेगा, क्योंकि बेटा सिलेक्शन क्वालिटी कंटेंट से होगा, अल्लाह करने से कुछ नहीं होता बेटा, ठीक है। तो हम लोग अल्लाह करने वाले लोग नहीं, हम लोग काम करने बिलीव करते हैं। आइए मेरे साथ जुड़िए, ठीक है। मैकेनिकल के अंदर 70% सिलेबस मैं खुद ही पढ़ाता हूँ, बाकी के मेरे दूसरे एजुकेटर्स भी हैं जो अदर सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। आइए ज्वाइन करिए और क्वालिटी देखिए क्या है बेटा, ठीक है। चलिए छापो फटाफट। तो यहाँ पे बेटा रेमेडी क्या है, यहाँ पे मात्र एकमात्र रेमेडी, एक या दो रेमेडी है, वो क्या है समझ लो। यहाँ पे रेमेडी बोल लो या फिर आपका बोल लो प्रिवेंशन। तो यहाँ पे प्रिवेंशन ये है कि proper ramming is required. Proper ramming करिए आप, रैमिंग में बिल्कुल कमी मत करिए। Proper ramming is required, proper ramming करो। इसके अलावा मोल्डिंग जो सैंड है आपकी, जिसको हम ग्रीन सैंड बोलते हैं, मोल्डिंग सैंड की स्ट्रेंथ को इंक्रीज करो। क्या करो? मोल्डिंग सैंड की स्ट्रेंथ को इंक्रीज करो, ताकि वो हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस को, यानी कि जो हमारे मेटलोस्टैटिक फोर्सेस है उनको झेल पाए, ठीक। स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने का एक प्रोसेस होता है CO2 प्रोसेस, ओके। तो ये दो चीजें आपको करनी है, प्रॉपर रैमिंग करनी है और स्ट्रेंथ पर ज्यादा ध्यान देना है। चलिए अब बात करेंगे बेटा हम gating design defects, gating design defects, gating design defects, ठीक है। इधर आ जाओ फटाफट। ये हो गया, हो गया gating design defect. Gating design defect का मतलब ये है कि जब आपके गेटिंग एलिमेंट्स होते हैं, लाइक गेटिंग एलिमेंट्स में कौन कौन आता है बेटा, हेडिंग डालो पहले, gating design defects, Gating design defects. Gating design, gating elements के अंदर आते हैं बेटा आपके pouring basin, sprue, runner, riser. Basically बात करें गेट, ये सब आपके कौन होते हैं, ये सब आपके, मैं फटाक से इनका एक डायग्राम बना दे रहा हूं जल्दी से ताकि आपको समझ में आ जाए। जल्दी देखो, ये आपका पोरिंग बेसिन है, ये आपका स्प्रू है, ठीक है, यहां से आपका रनर गया, ये आपका रनर है मान लो। फिर यहाँ पे बेटा क्या होता है आगे चल के, ये आपका रनर है, यहाँ पे आपका मान लो बेटा गेट है, ये गेट है, और फिर यहाँ पे आपकी मेन कैविटी है जिसमें आपको casting करनी है, जिसकी casting आपको बनानी है, ये, ये आपकी मेन कैविटी हो गई, ठीक है, ये, और फिर यहाँ खोपड़ी पे क्या लगा हुआ है, राइजर, ये राइजर है, ठीक। और ये सारा खेल किसके अंदर है बेटा, मिट्टी के अंदर बंद होता है ये। ये मतलब हम एक तरह से कट सेक्शन देख रहे हैं, we are seeing cut section here, ठीक। तो पोरिंग बेसिन होता है, this a pouring basin sprue, फिर ये रनर है ना, तो ये हमारे गेटिंग एलिमेंट्स कहलाते हैं। ये हमारा स्प्रू है, ये, ये स्प्रू है, ये, ये आपका रनर है, ये आपका गेट है, ये मेन कैविटी है जो, जो आपको चाहिए एक्चुअल casting, और ये आपका राइजर है, ठीक है। तो देखो बेटा, ये राइजर लिख देता हूं नाम, ये राइजर है, रनर है, ये गेट है बेटा, यहाँ पे गेट, ठीक है, ये आपका स्प्रू है, ये पोरिंग बेसिन है, पोरिंग बेसिन, ओके। और ये सब किसके अंदर है, मिट्टी के अंदर है। मतलब यहाँ साफ पूरी सराउंडिंग मिट्टी है, बस ये हमारी कैविटी वाले पार्ट है। ये यहाँ से मेटल आता है, लिक्विड मेटल ऐसे करके आता है, ये लिक्विड मेटल पोरिंग बेसिन में आप डाल देते हो, फिर ये ऐसे करके लिक्विड मेटल आता है और ये ऐसे करके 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 इसके अंदर जाके ऐसे करके राइजर से बाहर निकल जाता है, ठीक है। ये प्रोसेस होता है, वी नो दैट। तो अब डिफेक्ट्स क्या आने वाले हैं, गेटिंग एलिमेंट से क्या डिफेक्ट है, तो सोचो बेटा जरा, हमें हमारी casting ऐसी चाहिए, ठीक है। अगेन फिर से एक सेम डायग्राम के थ्रू दिखा दूंगा आपको मैं। हम, हमें हमारी casting ऐसी चाहिए, हमारी मेन कैविटी है, this is the main cavity. Main cavity का मीनिंग ये है कि यहाँ पे हमारी casting है, ये जो हमें चाहिए, तो हमारी casting ऐसी रेक्टेंगुलर निकल के आनी चाहिए, है ना। लेकिन आपने कुछ गड़बड़ कर दी, क्या गड़बड़ कर दी देखो जरा ध्यान से, तो कुछ ऐसी निकल के आ रही है, देखना, फील करना जरा, सी केयरफुली, ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क्या क्या हो रहा है, सुनो बेटा ध्यान से। यहाँ पे गेट के पास, यहाँ पे गेट के पास कुछ इस तरह से मटेरियल दिखाई दिया आपको, मतलब ऐसे करके ऐसे कर दो इसको, ये ऐसा कुछ मटेरियल आपको दिखाई दिया, कट बन गया यहाँ पे, यहाँ से आपकी मिट्टी टूट गई इस तरह से, और यहाँ पे आप देख रहे हो गड्ढा सा दिखाई दे रहा है, मतलब ये ऐसा होना चाहिए था, प्रॉपर स्ट्रेट होना चाहिए था, आपको गड्ढा दिखाई दे रहा है यहाँ पे गड्ढा, और थोड़ा गहरा कर देते इस गड्ढे को, लिसन केयरफुली, इसको थोड़ा और गहरा कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए, ऐसे करके। तो ये पता क्या हुआ है, सुनो ध्यान से, समझना यहाँ पे हुआ क्या है। ये improper designing of gating elements है। क्या है? Improper designing of gating element. जैसे गेट, गेट का मान लो यहाँ पे गेट का एरिया में ज्यादा चाहिए था, बट आपने इतना कम बना दिया कि जो लिक्विड जेट की स्ट्रीम आई, जो यहाँ से लिक्विड जेट निकल के आएगा लिक्विड मेटल का, ये गेट इतना छोटा है कि वो टूट गया वहां पे, तो टूट गया यानी कट बन गया वहां पे, तो यहाँ से गेट की मिट्टी हट जाती है बेटा, यहाँ पे जो मिट्टी होती है ना, यहाँ से मिट्टी हट जाती है, जो मिट्टी हट जाती है तो उसको बोलते हैं कट या वॉश। क्या नाम है इस डिफेक्ट का? कट या वॉश, ठीक है, it is called the cut और वॉश। मतलब ये कि गेट का डायमीटर बड़ा चाहिए था, आपने इंप्रॉपर डिजाइनिंग करी, छोटा डायमीटर बना दिया, और वहां से जो लिक्विड मेटल की स्ट्रीम आ रही है वो उससे मिट्टी को तोड़ दिया वहां से, क्योंकि छोटा डायमीटर था। इसको क्या बोलेंगे? तो वहां से गेट के पास से मिट्टी हट गई, टूट गई मिट्टी, तो डिफेक्ट क्रिएट होगा, ऑब्वियस सी बात है। That defect is called cut और वॉश। क्या बोलेंगे? कट और वॉश। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? इसके अलावा ये इंप्रॉपर डिजाइनिंग ऑफ गेट की वजह से हुआ है ना। इधर आओ, राइजर का टास्क होता है कि जब मेटल श्रिंक करे तो उसको ये क्या करे, कंपनसेट करे। जब मटेरियल श्रिंक करे तो ये राइजर वहां पे कंपनसेट करे। यहाँ पे उल्टा हो गया है, यहाँ पे राइजर पहले सॉलिडिफाई हो गया है, जबकि एक प्रॉपर राइजर डिजाइन बेटा पढ़ाता हूँ अपने डेप्थ कोर्स में मैं, और बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया भी मैंने, देखा होगा आप लोगों ने। तो राइजर की एक प्रॉपर डिजाइनिंग होती है बेटा। जब राइजर की हम डिजाइनिंग करते हैं, जब राइजर को हम पूरा तरह से डिजाइन करते हैं, तो राइजर की डिजाइनिंग इस तरह से होनी चाहिए कि casting पहले सॉलिडिफाई हो और राइजर बाद में सॉलिडिफाई हो। बढ़िया उल्टा हो रहा है, यहाँ पर राइजर पहले सॉलिडिफाई हो गया है, casting अभी लिक्विड फेज में है, तो वो श्रिंक करती जा रही, करती जा रही, करती है, श्रिंक करती जा रही है। अब इसके श्रिंकेज को कंपनसेट करने के लिए जो, जो राइजर लगाया गया था, दोबारा सुनेंगे, यहाँ पे जो श्रिंकेज हो रहा है, श्रिंकेज हुआ तभी तो यहाँ गड्ढा बन गया, तो मेटल श्रिंक कर रहा है। अब राइजर इसलिए लगाया गया था कि वो श्रिंकेज जब होगा तो वो अपने मटेरियल को उसको देगा, लेकिन वो अपने मटेरियल को उसको दे ही नहीं पा रहा क्योंकि वो पहले सॉलिडिफाई हो चुका है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक कैविटी क्रिएट हो गई, एक यहाँ पे गड्ढा बन गया ना, ये एक कायदे से ऐसा होना चाहिए था ये, तो इतना मटेरियल हमारा लॉस हो गया। लॉस क्या हो गया, श्रिंक हो गया। मतलब ये श्रिंकेज हम कंपनसेट करते हैं राइजर की वजह से, बट राइजर पहले सॉलिडिफाई हो गया, गलत डिजाइनिंग करी आपने, राइजर casting के बाद सॉलिडिफाई होना चाहिए था, बट वो पहले सॉलिडिफाई हो गया। तो यहाँ पे मटेरियल की आपूर्ति नहीं हो पाएगी, मटेरियल पूरा नहीं पड़ पाएगा और वो श्रिंक कर जाएगा। तो श्रिंक करने का तो गड्ढा दिखाई देगा, और गड्ढे को इंग्लिश में बोलते हैं कैविटी। तो this defect is called shrinkage cavity. क्या बोलते हैं बेटा इसको? Shrinkage cavity, shrinkage cavity.
छापो फटाफट। This defect is called shrinkage cavity. मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, नहीं आ रहा? अरे मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो सारे डिफेक्ट्स के नाम है बेटा, ये जो लिख रहा हूं ना ये नाम होते हैं डिफेक्ट्स के, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा इनकी रेमेडी केवल एक ही है कि प्रॉपर डिजाइनिंग करनी है आपको आपके गेटिंग एलिमेंट्स की, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको डेप्थ कोर्स में करा रखी है, ठीक है मेरे बच्चों। छाप लो फटाफट। नाउ अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टाइप ऑफ डिफेक्ट जिसको बोलते हैं पोरिंग मेटल डिफेक्ट, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। देखो फटाफट से, रटो मत, एक दो तीन हो के चौथा पोरिंग मेटल डिफेक्ट, यानी जो मेटल पोर कर रहे हैं उसकी वजह से आने वाले डिफेक्ट। तो पोरिंग मेटल डिफेक्ट, एडिंग डालो फटाफट से, pouring metal defect, pouring metal defects, pouring metal defects. इसमें बेसिकली बेटा दो डिफेक्ट आते हैं, ध्यान देंगे। सपोज ये हमारा स्प्रू है और ये स्प्रू इस तरह से रनर के माध्यम से किसी एक कैविटी के अंदर जा रहा है। मान लो ये हमारी कैविटी है, ये रही, ठीक है, ये मान लो हमारी कैविटी है, दिस वन, ओके। अब हमारा लिक्विड मेटल आया बेटा ऐसे करके यहां से, ठीक है, ये यहां से चलना चालू किया, मान लो ये लिक्विड मेटल जा रहा है अंदर। अब ये हमारी कैविटी है बेटा, क्या है ये हमारी कैविटी है, ये पूरी कैविटी तक पहुंच ही नहीं पाया और पहले ही सॉलिडिफाई हो गया, मान लो यहीं पे सॉलिडिफाई हो गया, मतलब पूरी कैविटी को फिल ही नहीं कर पाया और पहले ही सॉलिडिफाई हो गया, मतलब पूरी कैविटी फिल ही नहीं हो पाई, पहले ही सॉलिडिफाई हो गया। ये बात समझिए, हमारी कैविटी पूरी तरह से फिल ही नहीं हो पाई, पहले ही सॉलिडिफाई हो गया, यानी कैविटी तक पूरी पहुंच ही नहीं पाया, उससे पहले सॉलिडिफाई हो जाना, ऐसे डिफेक्ट को बोलते हैं मिस रन। क्या बोलते हैं? मिस रन, यानी पूरा रन ही नहीं ले पाया बेटा, वो आधे रन आउट हो गया वो, समझ में आ रहा है? ये बाउंड्री लाइन है, रन रन क्रिकेट मैच होता है, क्रिकेट मैच, उसमें बाउंड्री लाइन तक पहुंचना होता है, रन लेते हैं हम लोग जब बाउंड्री लाइन इन द सेंस वो जो हमारी विकेट के पास लाइन होती है, तो वहां तक पहुंच ही नहीं पाया, miss run, miss run, run पूरा चेज ही नहीं कर पाया वो, बात समझ में आ रही? तो इसको बोलते हैं मिस रन, है ना। तो जब तक पूरी कैविटी फिल नहीं हो रही उससे पहले मेटल सॉलिडिफाई होता है, उसको बोलते हैं मिस रन, ओके। तो इसमें याद रखेंगे, इसमें एक सिंगल स्ट्रीम आती है बेटा, this is what single liquid stream, single single liquid stream, जो हमारी स्ट्रीम है वो सिंगल लिक्विड की स्ट्रीम है। गॉट इट? छापो फटाफट। इसको बोलते हैं क्या? इसको बोलते हैं मिस रन। कई बार, कई बार ध्यान देंगे, कई बार casting मल्टीपल राइजर से बनाई जाती है, sorry multiple not riser, multiple you can say multiple runner के थ्रू आती है, यानी मल्टीपल स्क्रूज लगे होते हैं उसमें, ठीक है। तो इधर देखो एक और एग्जांपल देखो फटाफट से, एक स्प्रू ये रहा, ठीक है, और एक स्प्रू ये रहा बेटा, ध्यान देंगे, मतलब डबल स्प्रू है मान लेते हैं, दो दो स्ट्रीम आ रही है लिक्विड मेटल की, लिक्विड मेटल की दो स्ट्रीम आ रही है बेटा, ऐसे करके लिक्विड मेटल की दो स्ट्रीम आ रही है बेटा, ठीक है, ध्यान देंगे। एक लिक्विड मेटल की स्ट्रीम यहां से चल के आ रही है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है बेटा casting का साइज जब बड़ा होता है तो मल्टीपल स्ट्रीम चलती है, तो मैं बोल रहा हूँ दो स्ट्रीम ले ली हमने, तो जब सिंगल थी तो नाम था मिश्रण, अब अगर डबल स्ट्रीम आ रही है तो क्या करेंगे, तो दो स्ट्रीम के बारे में सुन लो बेटा। अब यहां से लिक्विड मेटल की स्ट्रीम चल के आ रही है, ये ऐसे चली और ये यहां पे सॉलिडिफाई हो गई, मान लो ये इधर से चली, ये यहां पे सॉलिडिफाई हो गई, मतलब दोनों स्ट्रीम एक दूसरे से मिल नहीं पाए, दोनों स्ट्रीम का मिलन नहीं हो पाया बेटा, दोनों स्ट्रीम बेचारे पहले ही जम गए, पहले ही पर, परलोक सिधार गए बेटा, बेचारे गले नहीं मिल पाए एक दूसरे से, दोस्त हैं दोनों, दोनों गले मिलने आ रहे थे कि चलो दोनों गले मिलेंगे casting बनाएंगे, लेकिन पहले ही भगवान ने इनको ऊपर बुला लिया कि चलो बेटा आ जाओ तो मैं गले मिलवाता हूँ अभी, बात समझ में आ रहा है। तो जब दो स्ट्रीम आ रही है और वो एक दूसरे में डिफ्यूज नहीं हो पा रही, मतलब पहले ही सॉलिडिफाई हो जा रही है दोनों, समझो, यानी मिश्रण, ये मिश्रण है, ये डबल मिश्रण है, ये डबल मिश्रण है एक तरह से, ठीक है, डबल मिश्रण, बट नाम डिफेक्ट का डबल मिश्रण नहीं है, मतलब एक मिश्रण ये, एक मिश्रण ये, दोनों मिल नहीं पा रहे हैं ना, तो ऐसे डिफेक्ट्स को बोलते हैं कोल्ड शट। क्या नाम है डिफेक्ट का? Cold shut. Cold shut याद कैसे रखना है, यहां पे डबल स्ट्रीम आ रही है ना, two streams, two streams of metal, two streams of liquid metal, liquid metal. तो ऐसे डिफेक्ट्स को क्या बोलते हैं बेटा हम लोग? मिश्र, सॉरी कोल्ड शट, ठीक है, कोल्ड शट। सो इसमें क्या क्या दिक्कत हो सकती है, ऐसा क्यों हुआ ऐसा? एक तो आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि लिक्विड मेटल जल्दी सॉलिडिफाई हो जा रहा है, एक तो ये गड़बड़ दिख रही है मुझे, यानी कि ये फ्लूइडिटी का डिफेक्ट है। किसका डिफेक्ट है? फ्लूइडिटी का। और fluidity directly depends on the pouring metal temperature. Pouring metal के टेम्परेचर पर फ्लूइडिटी डिपेंड करती है। फ्लूइडिटी होती क्या है? लिक्विड मेटल के बहने की एबिलिटी, कि लिक्विड मेटल कितना हमारे मोल्डिंग एलिमेंट्स के अंदर बह रहा है, उसको फ्लूइडिटी बोलते हैं। तो यहाँ पे फ्लूइडिटी की दिक्कत है। तो बेटा इसकी क्या पॉसिबल रेमेडीज बन सकती है, मतलब कैसे इसको हम रिमूव कर सकते हैं? तो देखो रेमेडीज लिख लेता हूं मैं यहाँ की, यानी कि इसका प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं हम लोग। इसका प्रिवेंशन एक ही तरह से हो सकता है, सुनो ध्यान से। Prevention of this type of defects कैसे करेंगे, देखो जरा ध्यान से। बस एक ही प्रिवेंशन है, increase the fluidity, increase the fluidity.
Increase the fluidity of liquid metal. Fluidity is the property of liquid metal, we know that, ठीक है। तो जो हमारा लिक्विड मेटल है उसकी फ्लूइडिटी हमें इंक्रीज करनी है। फ्लूइडिटी इंक्रीज कैसे होगी बेटा? क्योंकि फ्लूइडिटी डायरेक्टली डिपेंड करती है पोरिंग टेम्परेचर। तो सबसे पहले क्या करो, पोरिंग टेम्परेचर इंक्रीज कर दो। पोरिंग टेम्परेचर के इंक्रीज होने से क्या होगा, पोरिंग टेम्परेचर के इंक्रीज होने से वो ज्यादा देर तक लिक्विड स्टेट में रहेगा, यानी कि हमारी जो, अ, स्ट्रीम्स हैं वो डिफ्यूज हो पाएंगी, पूरी तरह से कैविटी के अंदर जा पाएंगी। करेक्ट है। Next, surface finish of gating element को इंक्रीज कर दो। Surface finish of gating elements, surface finish को इंक्रीज करो। कौन सी सरफेस फिनिश? ये जो हमारे गेटिंग एलिमेंट्स है, ये जो स्प्रू है, रनर है, इन, और ये कैविटी है, इसकी जो सरफेस है उसको स्मूथ करो। याद करो मैंने पढ़ाया था आपको, है ना। अ, सरफेस पे हम लोग क्या लगाते हैं, वो जो चारकोल का पाउडर होता है, उससे सरफेस फिनिश को इंक्रीज करते हैं। सरफेस फिनिश जितनी अच्छी होगी उतना जब मेटल फिसलता हुआ जाएगा, जब वो फिसलता हुआ जाएगा तो ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा, ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा तो पूरे पूरे चांस है हमारी कैविटी फिल हो जाएगी। करेक्ट है। तो आपको surface finish of gating element increase बढ़ा लेने हैं, ठीक है। इसके अलावा आप गेटिंग डिजाइन भी चेंज कर सकते हैं, improve the gating design, improve gating design. Gating design improve करने का मीनिंग ये है कि जो आपके एलिमेंट्स है, लाइक रनर है, स्प्रू है, उनकी हाइट वगैरह को चेंज करके आप उनकी हाइट और डायमीटर वगैरह को चेंज करके लिक्विड मेटल की स्पीड को बढ़ा सकते हो। अरे ऑब्वियसली बात है, हाइट पर डिपेंड करती है स्पीड। अरे भाई स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, V equal to under root two G H होता है ना। तो एच बढ़ा दोगे आप, यानी लिक्विड मेटल की जो हाइट होती है अब द GATE उसको बढ़ा दोगे आप, यानी पोरिंग बेसिन को थोड़ा ऊपर बनाओ ताकि प्रेशर ज्यादा क्रिएट हो, प्रेशर ज्यादा क्रिएट हो, स्पीड ज्यादा मिलेगी, स्पीड ज्यादा मिलेगी तो वो जल्दी फैल के जाएगा। तो मतलब कुल मिला के आप गेटिंग एलिमेंट की डिजाइन को भी चेंज कर सकते हो। बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे बात समझ में आई कि नहीं आई बेटा, जल्दी बताओ, क्लियर है? चलिए, तो ये हो गया बेटा हमारा क्या, मेटल पोरिंग मेटल डिफेक्ट्स। तो दो डिफेक्ट होते हैं इसमें, मिसरन एंड कोल्ड शट, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्लीज, डिफेक्ट का नाम मतलब टाइप ऑफ डिफेक्ट। तो एक दो तीन चार हो गया। अब होगा मेटलर्जिकल डिफेक्ट और उसका अदर डिफेक्ट। तो मेटलर्जिकल डिफेक्ट की बात करते हैं बेटा, आ जाओ। Metallurgical defects, metallurgical, metallurgical defects, metallurgical defects में बेटा क्या आता है देखो फटाफट से। सपोज हमें कोई ऐसी casting बनानी है, सपोज हमें कोई ऐसी casting बनानी है, मान लो एल शेप की casting है ये। तो दोस्तों यहाँ पे मान लो डायमेंशन ए है और ये वाली डायमेंशन भी ए है। ये एक जंक्शन पॉइंट है, यानी कि वर्टिकल आर्म और हॉरिजॉन्टल आर्म, मतलब एल शेप है ऐसे करके, ये वर्टिकल आर्म कहलाएगी, हॉरिजॉन्टल आर्म कहलाएगी, और ये जंक्शन पॉइंट है। जंक्शन पॉइंट पे बेटा ये आर्म क्या होगी, ये ऑब्वियस सी बात है ये ए से बड़ी होगी, ये डायमेंशन ए से बड़ी होगी, यानी यहाँ पे जो जंक्शन पॉइंट है लिक्विड मेटल ज्यादा होगा, लिक्विड मेटल का अमाउंट ज्यादा होगा when compare to this and compare to this. यहाँ पे ये जंक्शन वाले पॉइंट पर लिक्विड मेटल का अमाउंट ज्यादा होगा कि नहीं होगा, इस पॉइंट को बोल, बोला जाता है हॉट, क्या बोलते हैं इसको, जल्दी बताओ। ये जो जंक्शन है इसको हॉट स्पॉट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हॉट स्पॉट। तो इस तरह की casting यहाँ पे हॉट स्पॉट होते हैं। हॉट स्पॉट का मीनिंग यहाँ पे ये है बेटा, जहाँ पे जंक्शन वाले पॉइंट होते हैं वहाँ मटेरियल ज्यादा हो। कॉमन सेंस सोच के देखो यार, ये ए डायमेंशन है, मैं बोल रहा हूँ ये पांच एम एम है, ये पांच एम एम, तो ये जो जगह होगा, ये जो डायमीटर, ये जो, ये जो डायमेंशन होगी ये पांच एम एम से ज्यादा होगी। सोच के देखो जरा, जंक्शन वाला पॉइंट, तो जंक्शन पे मटेरियल ज्यादा होगा compare to this and compare to this, यहाँ पे मटेरियल ज्यादा है तो यहाँ पे बॉडी जल्दी सॉलिडिफाई हो जाएगी, यहाँ पे बॉडी जल्दी सॉलिडिफाई होगी, बट यहाँ पे मटेरियल ज्यादा देर तक गर्म बना रहेगा क्योंकि मेटल ज्यादा है, इसीलिए इसको हॉट स्पॉट बोलते हैं। और जब भी हॉट स्पॉट होते हैं बेटा वहां पे अनइवन थर्मल स्ट्रेसेस डेवलप होती है, तो श्रिंकेज कैविटी के चांस बन जाते हैं एक, तो दूसरा क्रैकिंग के चांस बन जाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, मटेरियल श्रिंक करता रहता है, करता रहता है, तो क्रैक मार जाता है, तो उसको बोलते हैं हॉट टीयर। तो डिफेक्ट का नाम क्या है बेटा, हॉट टीयर। तो यहाँ पे टीयरिंग हो जाती है, यहाँ पे मटेरियल क्रैक मार जाता है अनइवन थर्मल स्ट्रेसेस की वजह से, तो उसको बोलते हैं हॉट टीयर। क्या बोलते हैं, हॉट टीयर। तो डिफेक्ट का नाम है हॉट टीयर या हॉट, इसको क्रैक भी बोलते हैं बेटा, थर्मल क्रैक्स भी बोलते हैं इसको, ठीक है, टीयर या क्रैक, क्रैक हो जाएगा मटेरियल। तो ऐसे डिफेक्ट्स का नाम है बेटा हॉट टीयर। तो ये कैसे ये कैसे हम कर सकते हैं, ये इसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, तो बेटा इसका प्रिवेंशन सुन लो। इसका प्रिवेंशन एक ही तरह से हो सकता है, that is what, by uniform solidification. Uniform solidification, uniform solidification, uniform solidification करेंगे। अब ये यूनिफॉर्म सॉलिडिफिकेशन क्या होता है सुनो ध्यान से बेटा। जैसा कि मैंने बताया यहाँ मटेरियल कम है, यहाँ मटेरियल कम है, यहाँ इस, इस हॉट स्पॉट पे मटेरियल ज्यादा है, मतलब वॉल्यूम ऑफ मटेरियल ज्यादा है क्योंकि जंक्शन पॉइंट है ये। तो यहाँ मटेरियल जल्दी सूख रहा है, यहाँ मटेरियल जल्दी सूख रहा है क्योंकि वॉल्यूम कम है, यहाँ पे वॉल्यूम ज्यादा तो देर में सूखेगा, देर में सॉलिडिफाई होगा, इसीलिए, इसीलिए इसको हॉट स्पॉट बोला जा रहा है बेटा, क्योंकि यहाँ पे मटेरियल ज्यादा देर तक है, ज्यादा देर तक गर्मी है यहाँ पे, तो हमें इसकी गर्मी बाहर निकालनी है। मतलब ये कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो एक समान रेट से सूख रहा है, सॉलिडिफाई हो रहा है, इसके पास अमाउंट ऑफ मटेरियल ज्यादा है, वॉल्यूम ज्यादा है, तो उसके बाद हीट कंटेंट भी ज्यादा है, हीट कंटेंट ज्यादा है तो ज्यादा देर तक गर्म बना रहेगा ये, इसीलिए हॉट स्पॉट बोलते हैं। तो यहाँ की जो हीट ट्रांसफर रेट है और इन दोनों की जो हीट ट्रांसफर रेट है वो अलग अलग है, मतलब ये दोनों एक समान रूप से सॉलिडिफाई हो रहे हैं, बट ये थोड़ा सा कम स्पीड से सॉलिडिफाई हो रहा है। तो हम इसकी स्पीड को बढ़ाएंगे, सॉलिडिफिकेशन रेट को बढ़ाएंगे।
तो अभी जो यहाँ पे पूरी casting की जो कूलिंग रेट है वो नॉन यूनिफॉर्म कूलिंग रेट है। ये दोनों अलग स्पीड से कूली कूल कूल हो रहे हैं और ये अलग स्पीड से कूल हो रहा है। तो मैं इसकी स्पीड को भी बढ़ाऊँगा। कैसे बढ़ाऊँगा? मैं प्रोवाइड करूँगा बेटा यहाँ पे चिल्स। चिल्स क्या होते हैं बेटा? चिल्स लगा दूँगा यहाँ पे। चिल्स मेटल के ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनकी थर्मल कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा हाई होती है। तो ये क्या करेंगे, ये चिल इस हॉट स्पॉट की हीट को अपने पास खींचेंगे, जिससे इसके हीट ट्रांसफर रेट बढ़ जाएगी। तो जो हीट ट्रांसफर रेट इन दोनों का था वो भी उससे, इसका भी सेम हो जाएगा। मतलब ये सेम रेट से क्या होंगे, सॉलिडिफाई होंगे। जब ये सेम रेट से सॉलिडिफाई होंगे तो थर्मल स्ट्रेस इवन हो जाएँगे और क्रैक आने के चांसेस खत्म हो जाएँगे। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो यहाँ पर क्या लगा देंगे, चिल्स प्रोवाइड कर देंगे। क्या प्रोवाइड कर देंगे? चिल्स। चिल्स क्या होते हैं बेटा? Chills are the small metallic objects use for the uniform solidification in the casting process. ये करते क्या है, ये हाई थर्मल कंडक्टिव मटेरियल के बनते हैं जो हॉट स्पॉट पे से हीट को खींचते हैं। यानी हॉट स्पॉट के पास जो ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट है उसको अपने पास खींच लेंगे, जिससे उसका हीट ट्रांसफर रेट बढ़ जाएगा। समझ में आ गया? तो कुल मिला के यूनिफॉर्म सॉलिडिफिकेशन करेंगे by using, by using, by using chills. Chills लगा के इस काम को अचीव किया जाएगा। छाप लो फटाफट। इसके अलावा बेटा अदर डिफेक्ट्स भी आ सकते हैं, तो अदर डिफेक्ट्स भी देख लेते हैं। अदर डिफेक्ट्स, तो अदर डिफेक्ट्स में आता है मेरे बच्चों the very first is core shift. Core shift हम जानते हैं core basically hollow object produce करने के लिए बनाई जाती है, ठीक है। तो सपोज मुझे, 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 मुझे एक हॉलो सिलेंडर बनाना है, ध्यान देंगे, मुझे एक हॉलो सिलेंडर बनाना है और इस तरह से बिल्कुल सेंटर में कोर मुझे दिखाई देनी चाहिए, ठीक है। मुझे हॉलो सिलेंडर बनाना है तो ये मुझे इस तरह की casting चाहिए, ये मेरा ऑब्जेक्टिव है। I want this type of casting, मुझे ऐसी casting चाहिए ये। तो ये परफेक्ट बिल्कुल सेंटर पे casting, सेंटर पे कोर को हम जानते हैं बेटा ये सेंटर में होल कैसे आया, कोर लगा के आया कोर। अब कुछ बच्चे ऐसे होंगे अरे ये कोर क्या होती है, तो भैया डेप्थ कोर्स ज्वाइन कर लो, game academy game live application पर जाके, ठीक है। बिल्कुल बेहतरीन कोर्स चला, चौदह महीने कोर्स है, दो साल का कोर्स भी है, जैसा आपका लेना ले लो बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा कोर लगाई गई थी, उस कोर की वजह से सेंटर में होल बना, तो ये परफेक्ट, परफेक्ट होल है बेटा, this the perfect, perfect hole बोल दो या परफेक्ट casting बोल दो। अब मैंने देखा ये परफेक्ट केस है। सेकंड केस देखो, सेकंड केस क्या है? सेकंड केस ये है कि भैया ये casting थी, और यहाँ पे होल मिला मुझे ऊपर की तरफ। ऊपर की तरफ होल क्यों मिला भाई, जल्दी बताओ। क्योंकि हम जानते हैं बेटा जो कोर होती है वो लिक्विड मेटल के अंदर डूबी हुई रहती है, और उस पर क्या लगते हैं, याद करो सब पढ़ा रखा है मैंने डेप्थ कोर्सेज में, क्या पढ़ा रखा है कि उस पर हाइड्रोस्टैटिक, उस पर लगता है बॉयंट फोर्स, और बॉयंट फोर्स को ऊपर लेके जाएगा, और जब बॉयंट फोर्स को ऊपर लेके जाएगा तो कोर शिफ्ट हो जाएगी। तो कोर शिफ्ट होने की वजह से जो होल सेंटर में बनना चाहिए था वो सेंटर में ना बन के कहीं और ही बन रहा है, एसेंट्रिसिटी मिल गई उस होल को। तो बेटा क्या आपका पर्पस सिद्ध हुआ? डिफेक्टिव casting मिली आपको। आपकी casting में जो होल होना चाहिए था वो सेंटर में होना चाहिए था, बट आपकी कोर जो है ऊपर शिफ्ट हो गई, कोर ऊपर चली गई। क्यों चली गई? क्योंकि हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस लग रहे थे, जिस, जिसकी वजह से बॉयंट फोर्स बना कुल मिला के, तो बॉयंट फोर्स की वजह से ऊपर शिफ्ट हो गई, तो डिफेक्ट क्रिएट हुआ कि नहीं हुआ? इस डिफेक्ट को बोलते हैं कोर शिफ्ट, कोर का शिफ्ट हो जाना। तो ये क्या हमारी डिफेक्टिव casting है। क्या है? डिफेक्टिव casting, ये हमारी डिफेक्टिव casting है। तो इसको कैसे प्रिवेंट किया जाए बेटा? याद करो कोर को प्रॉपर क्या देना पड़ेगा, प्लेसमेंट देना पड़ेगा, कोर को सपोर्ट देना पड़ेगा। तो कैसे आएगा इसका प्रिवेंशन? कोर शिफ्ट को प्रिवेंट कैसे करेंगे हम, जल्दी बताइए प्रिवेंशन कैसे होगा? पढ़ा रखा है सब कुछ मैंने। इसका प्रिवेंशन कैसे होगा मेरे बच्चों? कोर का, कोर की शिफ्टिंग का प्रिवेंशन होगा बाय यूजिंग चैपलेट्स। याद करो, बाय यूजिंग चैपलेट्स। चैपलेट्स क्या करते हैं बेटा? चैपलेट्स कोर को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, मोल्ड कैविटी के अंदर, याद है, चैपलेट्स कोर को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो कोर होती है यहाँ पे चैपलेट्स लगा दिए जाते हैं, जो नीचे से इस तरह से और ऊपर भी लगा देते हैं, ऐसे करके मोल्ड कैविटी के अंदर कोर को सपोर्ट करते हैं, जिससे कोर ऊपर नीचे शिफ्ट नहीं हो पाती, हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस की वजह से, बॉयंट फोर्स की वजह से ऊपर या नीचे नहीं जा पाती है, वहीं वहीं रहती है। आगे बात समझ में? तो बाय यूजिंग कोर क्लियर हुआ, सॉरी बाय यूजिंग चैपलेट्स। तो ये हमारा चैपलेट है बेटा, तो चैपलेट्स यूज करो, ठीक है। इसके अलावा प्रॉपर डिजाइनिंग करो कोर की, है ना। अरे बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और क्या कर सकते हैं बेटा, याद करो कोर प्रिंट। कोर प्रिंट क्या होता है? प्रॉपर प्लेसमेंट के लिए यूज होता है, याद है? कोर प्रिंट क्या होता है? Projection on the pattern and undercut in the mould cavity. तो कोर प्रिंट प्रॉपर डिजाइन करो, कोर प्रिंट डिजाइनिंग, यानी कोर प्रिंट, प्रिंट की प्रॉपर डिजाइनिंग होनी चाहिए कि कहां पे हमारी कोर को शिफ्ट होना है, ठीक है, मतलब कहां पे हमारी कोर को प्लेस होना है, not shift, कहां पे हमारी कोर को प्लेस होना है। चलिए कोर प्रिंट हो गया। अब ये कोर प्रिंट बेटा कुछ लोग पूछ रहे होंगे कोर प्रिंट क्या होता है भैया, ऐसा है देखो ये सब चीज मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं मेरे बच्चों, इसीलिए कहते हैं कि देखो मेहनत करो, पढ़ाई करो, ये आपका करियर है, करियर बनाने में कंजूसी मत करो, आओ कोर्सेज खरीदो और मजा लो जीवन का, आनंद लो इंजीनियरिंग का, है ना। चलिए नेक्स्ट प्लीज।
मजा आ रहा है कि नहीं यार, फील हो रहा है कि नो डिफेक्ट? एक तो था नाम रटने, नाम रट लिया भैया मैंने, तो नाम रटने वाले बच्चे जाओ मेरी क्लास में भैया, जिनको फील करना, जो वाकई में डेप्थ Knowledge चाहते हैं, जो वाकई में हर इंटरव्यू को फोड़ना चाहते हैं, जो हर एग्जाम निकालना चाहते हैं, चाहे वही का एग्जाम है, चाहे जेई का एग्जाम है, चाहे वो GATE का एग्जाम है, चाहे वो ESE का एग्जाम है, वो बच्चे आइए बेटा मेरी क्लास में। अब देखो फटाफट से mould shift, what is the meaning of the mould shift, समझो जरा ध्यान से। हम जानते हैं कोप एंड ड्रैग बॉक्स होता है बेटा, ठीक है, हमें पता है कि एक ये हमारा मान लो कोप बॉक्स है, ऐसे करके ये कोप बॉक्स है, और इसके बिल्कुल ठीक अलाइनमेंट में आना चाहिए ड्रैग बॉक्स, ये हमारा ड्रैग बॉक्स है नीचे वाला। ये कोप एंड ड्रैग जब बिल्कुल परफेक्टली अलाइंड होंगे तभी जाके हमें एक परफेक्ट casting मिलेगी। मिलेगी कि नहीं मिलेगी? मिलेगी कि नहीं मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। तो जब ये प्रॉपरली अलाइन हो जाएँगे, इनके लिए बेटा पिंस होती हैं, डबल पिंस होती हैं और क्लैंपिंग होती है। तो यहाँ पे ये कोप बॉक्स हो गया ऊपर वाला आपका कोप, और ये ड्रैग बॉक्स है बेटा, ठीक है। यहाँ पे प्रॉपर इस तरह से इनका अलाइनमेंट किया जाता है बेटा, ऐसे करके, और यहाँ पे पिन डाली जाती है, ठीक है, इस तरह से अलाइनमेंट किया जाता है इनका, ठीक है। तो क्लैंपिंग लगाई जाती है इनके ऊपर, ठीक है, ये क्लैंपिंग होती है पूरी बाकायदा, इसको पकड़ के रखा जाता है ताकि जब मेटल इसके अंदर आएगा, जब लिक्विड मेटल इसके अंदर आएगा तो हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस लगाएगा बेटा, हाइड्रोस्टैटिक फोर्सेस लगाएगा तो ये रिजिड रहनी चाहिए, ऊपर और नीचे खिसकने नहीं चाहिए। अगर मान लो खिसक गए, ठीक है, अगर मान लो खिसक गए तो क्या होगा बेटा, तो हमें चाहिए हमारी ऐसी casting मिल गया बिल्कुल परफेक्ट रेक्टेंगुलर, बट casting निकल के आ रही है मान लो ऐसी, समझो ऐसी, फील करेंगे जरा, ऐसी, मतलब ऐसी निकल के आ रही है, इसको बोलते हैं मोल्ड शिफ्ट। मोल्ड की शिफ्टिंग हो गई बेटा, मतलब कोप बॉक्स इधर खिसक गया, फोर्सेस की वजह से कोप बॉक्स इधर खिसक गया मान लो, इसको बोलते हैं मोल्ड शिफ्ट। या जनरली कोप बॉक्स में ही ज्यादा डिस्प्लेसमेंट होता है, कोप बॉक्स इधर खिसक गया मान लो, तो कोप बॉक्स से खिसकने से ही ये वाला पार्ट इधर खिसक गया मान लो, तो ये, ये ऐसा दिखेगा ना कोप बॉक्स आपको, यस और नो, ऐसा करके। तो ये क्या ऐसी कैविटी, ऐसी casting मिलेगी, तो एक इस डिफेक्ट को क्या बोलेंगे, this defect is called mould shift. Defect का नाम क्या है, मोल्ड शिफ्ट। पिछला डिफेक्ट का नाम था कोर शिफ्ट, कोर शिफ्ट हो गई थी हमारी, अब मोल्ड शिफ्ट हुआ है, मोल्ड, मोल्ड ही शिफ्ट कर दिया बेटा आपने, तो इस डिफेक्ट को बोलते हैं mould shift. Okay, very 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 important, mould shift. So दोस्तों कैसे प्रिवेंट करेंगे इसको, एक ही रास्ता है, प्रॉपर क्लैंपिंग करो, ठीक है। तो इसकी रेमेडी क्या है या इसकी प्रिवेंशन क्या है, प्रॉपर, प्रॉपर क्लैंपिंग करो, क्लैंपिंग करो, डॉवल पिंस का यूज करो। डॉवल पिंस क्या होती है बेटा? डॉवल पिंस मतलब ये जो कोप बॉक्स है इसमें पिन लगी होती है यहाँ पे, मतलब ड्रैग बॉक्स के अंदर ऐसे होल होगा और कोप बॉक्स के अंदर पिन होगी, तो पिन इसके अंदर घुस जाएगी ऐसे करके। ये पिन जब इसके अंदर घुस जाएगी तो प्रॉपर अलाइनमेंट हो जाएगा इनका, और पिन इसको खिसकने नहीं देगी, ठीक है। अरे मतलब ऐसे समझो ये आपका जो कोप बॉक्स है, ये आपका कोप बॉक्स है ऐसे करके, इस कोप बॉक्स में आप पिन लगी हुई है ऐसे करके, ठीक है, ये, ये पिन है, और नीचे जो ड्रैग बॉक्स है उसमें ऐसे होल हो रखा है ऐसे करके, तो ये पिन इसके अंदर घुसेड़ दो तो प्रॉपर अलाइनमेंट हो जाएगा। ये इसको डबल पिन बोलते हैं। ये जो पिन है ये पिन इसके अंदर घुस जाएगी। आई बात समझ में नहीं आई? तो मिस अलाइनमेंट होने का चांस ही खत्म हो जाएगा। बात समझ में आएगी नहीं आई? तो प्रॉपर पिनिंग लगाओ, प्रॉपर जो है ये लगाओ, क्या बोलते हैं इसको, क्लैंपिंग लगाओ। ये क्लैंप्स हो गए, these are the clamps. इसके अलावा फिर भी कमी पड़ रही है कई बार बेटा, बहुत ज्यादा हाई वॉल्यूम वाला अगर कोई casting होता है, बड़ा casting होता है, तो लिक्विड मेटल भी ज्यादा आता है। लिक्विड मेटल ज्यादा आता है तो फोर्सेस भी ज्यादा लगते हैं, हाइड्रोस्टैटिक फोर्स यानी कि जो मेटल, मेटलोस्टैटिक फोर्स है उसके से हमारा कोप खिसकता है ऊपर की तरफ उठता है। कई बार जब लिक्विड मेटल धक्का मारता है तो कोप उठने लगता है ऊपर, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हम, एडिशनल वेट, ऊपर एक एडिशनल वेट रख दो बेटा कोप बॉक्स के ऊपर, ठीक है। एडिशनल वेट भी प्लेस किया जाता है बेटा, यस, एक एडिशनल वेट ऊपर रख देंगे बेटा, ठीक है, एक एडिशनल वेट इसके ऊपर रख दो तो कोप बॉक्स को पकड़ के रखता है ये, ठीक है। तो तीसरा काम क्या हो जाएगा, provide additional weight, provide additional, additional weight on, on क्या है ये, कोप, ठीक है। तो ये कहानी है मेरे बच्चों, छाप लो फटाफट। तो दोस्तों ये थे सारे डिफेक्ट्स, उम्मीद कर रहा हूं मजा आ गया होगा डिफेक्ट देख के, फील भी हो गए होंगे। इनके नाम याद रखिएगा, AE JE के एग्जाम्स में तो नाम वगैरह पूछे जाएंगे, ठीक है। मैच द फॉलोइंग करके आ सकता है, या फिर ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि डिफेक्ट दे दिए जाएंगे, उनके कारण पूछ लिए जाएंगे आपसे क्यों होते हैं। डिफेक्ट दे दिया जाएगा, पॉसिबल रेमेडी पूछ ली जाएगी, रेमेडी मतलब कैसे उसको रिमूव कर सकते हैं। तो मैंने अपनी तरफ से बेटा बेस्ट दे दिया आपको। बाकी still you have any doubt you can WhatsApp me on my personal number nine eight nine seven one zero four five double six, this my personal number. आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो बेटा any time, but make sure कि आप व्हाट्सअप में हाई हेलो मत लिखना, मैं कभी रिप्लाई नहीं करूंगा। आप लिखोगे hello sir, my name is this and I have taken your number from this and that and I have this much this query, तो मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। आप हेलो हाई करके लिख दोगे तो हजारों मैसेज पड़े रहते हैं बेटा, रिप्लाई नहीं करता हूं मैं। आपको समझना पड़ेगा मेरे पास हजारों बच्चों के मैसेज आते हैं, तो मैं उन्हीं को रिप्लाई करता हूँ जो प्रॉपर लिख के भेजेंगे। आया लोग लिख रहे हो, मुझे क्या पता कौन हो आप, तो आप पूरा नाम लिखो, my name is this and I want to talk to you regarding, तो मैं पक्का टाइम दूंगा आपको कि बेटा इस समय मुझे कॉल कर लेना या मुझे इस समय से बात कर लेना आप, ठीक है। बाकी दोस्तों जिन बच्चों को लेक्चर अच्छा लगा प्लीज शेयर कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपका क्या रिव्यू है इस लेक्चर के लिए। एंड वन मोर थिंग, जो बच्चे डिटेल स्टडी करना चाहते हैं GATE की, ESE की या AE JE exams की, सिविल और मैकेनिकल ब्रांच के अगर आप स्टूडेंट हैं तो GAME Live application डाउनलोड करो, जिसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और ज्वाइन करो मेरे पेड कोर्सेज को, जहां पे आपको एक एश्योर सक्सेस मिलेगी, ये Gaurav Babu की आपको गारंटी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए मुलाकात करूंगा नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, love you all, tata, bye bye.